अस्सलाम वालेकुम welcome to my channel. आज जो मैं आप लोगों के लिए रेसिपी लेकर आई हूँ, हमेशा की तरह जैसे कि आप सबको पता है एसएस किचन के स्टाइल में बहुत ही सिंपल, शॉर्ट और सिंपल इंग्रेडिएंट्स के साथ जो कि आपके घर में हमेशा मौजूद होते हैं, तो उन इंग्रेडिएंट्स के साथ मैं आपको आज की रेसिपी बताने जा रही हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे अब हमने लेना है, जैसे कि आधा किलो mutton है तो उसके लिए हमने यहाँ पे 200 ग्राम दही ले ली है और one one tablespoon ginger garlic paste हमने डाल देना है, क्योंकि हमने इसको मैरिनेट करना है, तो इसकी मैरिनेशन को हमने रेडी करना है। यहाँ पे तीन से चार अदद हरी मिर्चों को हमने चॉप कर लिया है, आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं अपनी मर्ज़ी के मुताबिक। और ये जो है हमने दही में सबसे पहले ना इसका मसाला रेडी करना है mutton के लिए। और यहाँ पे जो स्पाइसेस हैं उसमें नमक हम लेंगे, आप अपने टेस्ट के मुताबिक ले सकते हैं। मैं वन टीस्पून ले रही हूँ, धनिया पाउडर वन टीस्पून, कुटी लाल मिर्चें वन टेबल स्पून, पिसा हुआ गरम मसाला वन टीस्पून, पिसी हुई लाल मिर्चें और मेरा सीक्रेट मसाला one one tablespoon. Secret मसाला मैं आप लोगों के साथ पहले भी शेयर कर चुकी हूँ, आप चाहें तो मेरे प्रोग्राम में जाकर देख सकते हैं। और यहाँ पे हमने काली मिर्चों का पाउडर भी यूज़ करना है इसमें, सॉरी भुना ज़ीरा पाउडर हमने यूज़ करना है इसमें वन टीस्पून, और काली मिर्च पाउडर भी मैंने यूज़ किया है। तो बस इन चीज़ों को हमने मिक्स कर लेना है। और जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था कि सिंपल से इंग्रेडिएंट्स है जो आपके घर में आपके किचन में मौजूद होते हैं, तो ये सारे वही हैं। और यहाँ पे हमने वन टेबल स्पून या फिर two tablespoon lemon juice use कर लेना है, इससे बहुत ही chatpata सा इसका फ्लेवर आएगा। और बस इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। और जैसे कि मैं इसमें अक्सर कश्मीरी लाल मिर्चों का पाउडर यूज़ करती हूँ, लेकिन आज मेरे पास वो ख़त्म हो गया है। उससे बहुत ही प्यारा सा कलर आता है, रेड कलर, लेकिन वो मेरे पास है नहीं, तो इसलिए मैं इसमें रेड फूड कलर जो होता है वो एक पिंच के बराबर मैं यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि अगर कश्मीरी लाल मिर्चें होंगी तो आपको फूड कलर की ज़रूरत नहीं होगी, लेकिन क्या है कि वो है नहीं और हमें चाहिए तो खूबसूरत सा कलर, तो इसलिए बिल्कुल पिंच से भी कम हमने इसमें रेड फूड कलर डाल देना है। ज़्यादा नहीं कीजिएगा, नहीं तो फिर रेसिपी आपकी ख़राब हो सकती है। और फ्रेंड्स, अब ये मसाला इसके ऊपर हमने लगा के एक से डेढ़ घंटे के लिए रख लेना है, या फिर आप ओवरनाइट भी रख सकते हैं, जितना चाहें आप इसको रखें फ्रिज में, तो उससे इतना ही प्यारा जायका और इतना ही प्यारा फ्लेवर इसका आएगा। और अगर आपको जल्दी पकाना है तो आप इसमें पपीता पपीते का पेस्ट डाल सकते हैं, या फिर मीट टेंडराइज़र पाउडर जो डब्बे में तैयार मिलता है तो आप वो भी ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे एक से डेढ़ घंटा मैंने इसको मैरिनेट करके रखा और अब इसके बाद हमने वन कप कुकिंग ऑयल ले लिया था और उसके अंदर हमने ये मैरिनेटेड mutton डाल दिया है। और अब इसके बाद हमने इसको हाई फ्लेम पे चार से पाँच मिनट के लिए कुक करना है। हाई फ्लेम पे क्यों कुक करना है? क्योंकि हम नहीं चाहते कि mutton का पानी और दही का पानी आए और वो पानी छोड़े, तो हमने इसको भी फ़िलहाल जो है हाई फ्लेम पे भूनना है। अगर हम इसकी फ़्लेम को लो कर देंगे तो वो बहुत सारा पानी छोड़ देगी दही, और जिसकी वजह से फिर वो बात नहीं आएगी, वो मज़ा नहीं आएगा।
क्योंकि बाद में हमने इसको गलाने के लिए पानी डालना है, लेकिन अभी फ़िलहाल हम इसको भूनेंगे। तो यहाँ देख सकते हैं फ्रेंड्स, ग्रेवी अब आपको नज़र आ रही हो कि भुन चुकी है और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि पानी नहीं आना चाहिए इसमें, क्योंकि हमने आंच को तेज़ रखा था। तो ज़बरदस्त सी ग्रेवी हमारी भुन चुकी है। चार से पाँच मिनट मैंने उसको भून लिया था और अब यहाँ पे एक गिलास, बड़ा वाला गिलास भरकर हमने इसमें पानी डाल दिया है। और अब पानी डालने के बाद इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आपको नमक कम ज़्यादा लगे तो आप इस वक्त चेक कर सकते हैं और इसके बाद लिड लगाकर इसको हमने जब तक पकाना है, जब तक ये गल ना जाए, यानी कि एटलीस्ट आप हाफ़ एन आवर तो पका ही सकते हैं इसको, क्योंकि मटन में इतनी जान होती नहीं है कि हम इसको इतना ज़्यादा पकाएँ तो आधे घंटे में ये आराम से पक जाएगा। तो देखें ये 20 से पच्चीस मिनट हो चुके हैं और अभी भी इसका पानी काफ़ी सारा मौजूद है, क्योंकि हमने फ्लेम को बिल्कुल लो कर दिया था और हमने बीच बीच में काफ़ी दफ़ा इसे चेक भी किया है। और अगेन अब हमने इसको लिड लगाकर थोड़ी देर के लिए पकाना है ताकि इसका पानी खुश्क हो जाए। और दूसरी तरफ आप देख सकते हैं मैंने कोयला चढ़ा के रखा हुआ है, क्योंकि हमने इसको कोयले का दम देना है। बहुत ही मज़ेदार सा भुना हुआ गोश्त ही तैयार होने वाला है। तो लाजमी बात है इसमें स्मोक अगर हम रखेंगे कोयले का तो बहुत ही ज़्यादा इसका फ्लेवर आएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हैं पाँच मिनट मज़ीद हो चुके हैं और अब वक्त आ गया कि हम इसका ढक्कन हटाकर इसको तेज़ आंच पर इसको भून लेंगे। इसकी भुनाई करनी है, इसका पानी बिल्कुल ड्राई कर लेना है हमने। और ये देखिए ऑलमोस्ट इसका पानी भी ड्राई हो चुका है। है ना कितनी झटपट सी और जल्दी तैयार हो जाने वाली ये रेसिपी। तो ये देखें ग्रेवी भी इसकी बिल्कुल डन हो चुकी है और इसके ऊपर अब बिल्कुल जो है हमने दम लगा सकते हैं। तो बस एक छोटा सा हमने बोल ले लेना है और उसके अंदर जो हमने कोयला रखा हुआ था चूल्हे पर, वो कोयला हमने जलता हुआ कोयला इसके अंदर रख देना है और थोड़ा सा कुकिंग ऑयल हमने डाल के इसके ऊपर ढक्कन लगा के इसको स्मोक दे देना है। अच्छा, आपके ऊपर डिपेंड करता है, अगर आपको स्मोक ज़्यादा पसंद है तो फिर तो आप इसको काफ़ी देर तक रखें। सो फ्रेंड्स अब ये देख सकते हैं आप आ, हमने दम इसको ज़्यादा देना है क्योंकि मुझे स्मोक ज़्यादा पसंद है, तो काफ़ी देर तक मैंने इसका ढक्कन रखा और जब तक इसका धुआं ख़त्म नहीं हुआ तब तक मैंने इसका ढक्कन लगाए रखा। तो बस अब इसके बाद हमने ये कोयला इसमें से हटा देना है और सर्व करने का टाइम आ चुका है। तो उम्मीद करती हूँ कि मेरी आज की ये रेसिपी आप लोगों को बहुत पसंद आई होगी, क्योंकि ये बहुत ही झटपट और अगर आपको कभी समझ में ना आए कि आपके बहुत स्पेशल गेस्ट आ रहे हैं और आप उनके लिए क्या बनाएँ, तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत मज़ा आएगा। सीरियसली बहुत अच्छे अच्छी रेसिपी है और सबसे बड़ी बात कि इसमें कोई इतनी मेहनत नहीं है, बस इजीली रेडी हो जाने वाली है, वो भी आपके किचन में जो इंग्रेडिएंट्स मौजूद हैं उन्हीं के साथ ही। तो बस इसको हमने एक प्लेटर में निकाल लेना है और ऊपर से लंबी कटी हुई हमने अदरक डाल देनी है, हरी मिर्चें, और एक लेमन, क्योंकि लेमन इसके साथ बहुत टेस्टी लगता है तो उसको आपने ज़रूर रखना है। तो फ्रेंड्स बस लीजिए गर्मा गर्म हमारा भुना हुआ मटन रेडी है, या फिर आप इसको जो भी नाम देना चाहें आपके ऊपर डिपेंड करता है। मुझे कुछ समझ नहीं आया तो मैंने इसका नाम यही रखा, आपको जो पसंद आया आप वो रख सकते हैं। तो चलिए मुझे नेक्स्ट रेसिपी के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।